जितने बच्चे मेरे सामने बैठे हैं फटाफट से एक बार मुझे आईटीसी कॉन्सेप्ट दोबारा से समझा दें, ताकि जिस जिसके मन में जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाए कि आईटीसी कॉन्सेप्ट होता कैसे है। विवेक सर ये क्यों बोलते हैं कि मैंने एसी 45 का लिया मुझे 38 का पड़ा, मैंने एलईडी 30 का लिया मुझे 25 का पड़ा। विवेक सर क्यों बोलते हैं कि कैमरा 9000 रुपये का था मुझे 8000 रुपये का पड़ा, ऐसा क्यों बोलते हैं विवेक सर? तो ये बातें क्या होती हैं, दो मिनट के अंदर समझा दो, फिर हम चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। फटाफट से मुझे बोल देना जी। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल। मान लो एक पर्सन यहाँ पे मिस्टर राजन है, ठीक है जी, एक पर्सन यहाँ पर मिस्टर विवेक हैं, एक पर्सन यहाँ पर मिस्टर सिद्धार्थ हैं, एक पर्सन यहाँ पर मिस्टर मन्नू है। ये चार लोग हैं, नहीं चार लोग, ठीक है, राजन, विवेक, सिद्धार्थ और मन्नू, ये चार लोग आपके सामने निकल के आ रहे हैं। आवाज मार देना मुझे जी। अब राजन ने विवेक को सामान बेचा, विवेक ने सिद्धार्थ को सामान बेचा, सिद्धार्थ ने मन्नू को सामान बेचा। मान लो राजन जो है वो जीएसटी में रजिस्टर्ड है, ठीक है, विवेक जो है वो जीएसटी में रजिस्टर्ड है, सिद्धार्थ जो है वो जीएसटी में रजिस्टर्ड है, मन्नू जो है वो जीएसटी में अनरजिस्टर्ड है, मन्नू जीएसटी में कंज्यूमर है, मन्नू एक कस्टमर है, मन्नू जीएसटी में अनरजिस्टर्ड है। मैंने क्या बोला जी, अगर किसी को आईटीसी लेना है, अगर किसी को आईटीसी लेना है या अगर किसी को आईटीसी यूज करना है, लेना है या आगे जीएसटी चार्ज करना है, उसका जीएसटी में रजिस्टर्ड होना जरूरी है, उसके पास जीएसटीआईएन नंबर होना जरूरी है। ये बात क्लियर है जी। मान लो ये तीन पर्सन जो है जीएसटी में रजिस्टर्ड हैं, लास्ट वाला पर्सन मन्नू जो है वो जीएसटी में अनरजिस्टर्ड है। मुझे आवाज मार दो। अब अगर मान लो राजन ने विवेक को सामान बेचा, ये सामान सौ रुपए का था, इसमें दस रुपए का राजन ने जीएसटी लगा दिया, सामान कितने का हो गया जी, एक सौ दस रुपए का सामान हो गया। विवेक ने राजन जी को कितने रुपए दिए होंगे जी, सोच के बोलना, विवेक ने राजन जी को कितने रुपए दिए होंगे? सर कैसी बात कर रहे हो, एक सौ दस रुपए आपने दिए होंगे जी, तो मेरी जेब से गए कितने रुपए, एक सौ दस रुपए। तो क्या राजन जी ने अपनी जेब में एक सौ दस रुपए डाल लिए होंगे? Answer is no. Rajan ji ने क्या किया होगा, सौ रुपए जेब में डाले होंगे, दस रुपए गवर्नमेंट को देने के लिए गए होंगे, क्योंकि ये दस रुपए गवर्नमेंट के हैं, दस रुपए जीएसटी है। अब राजन चले गए दस रुपए गवर्नमेंट को देने के लिए, कोई दिक्कत तो नहीं। जब दस रुपए राजन गवर्नमेंट को देने के लिए गए, ठीक है, तो विवेक, विवेक के पास सामान आ गया। विवेक ने कहा यस मेरी कॉस्ट बन गई एक सौ दस रुपए, क्योंकि मैंने पेमेंट की एक सौ दस रुपए। अब जैसे ही कॉस्ट एक सौ दस रुपए की बोली तो गवर्नमेंट ने कॉल कर दिया विवेक को। गवर्नमेंट ने कहा हेलो विवेक, थांबा दो मिनट, थांबा थांबा भाई, कॉस्ट वन वन जीरो मत बना, क्योंकि अगर तू वन वन जीरो बनाएगा तो वो दस रुपए का टैक्स तेरी कॉस्ट में ऐड हो जाएगा, उससे दिक्कत आएगी। तो ऐसा कर तू कॉस्ट बना सौ रुपए। याद करो फिर मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि कॉस्ट अगर सौ रुपए की बनेगी तो विवेक क्या बोलेगा, दस रुपए मेरे कहां गए, क्योंकि मैंने वो, मैंने तो वो भी पे किए। तो याद करो मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाया था कि गवर्नमेंट ये बात कहते हैं विवेक जो तूने दस रुपए राजन को दिए टैक्स के, राजन ने हमें जमा करवा दिए और तेरे दस रुपए हमारे पास आ चुके हैं, तू अपनी बुक्स में लिख ले कि तूने हमसे दस रुपए लेने हैं। तो मैंने गवर्नमेंट को बोला, मैं कहा गवर्नमेंट लाओ फिर वो दस रुपए वापस तो लाओ, वो जो दस रुपए राजन ने आपको दिए हैं दस रुपए लाओ। तो गवर्नमेंट ने कहा नालायक कहीं के एक बात बता, दस रुपए हमने कहा है कि हम तुझे देंगे, हमने ये कब कहा है कि कैश देंगे? तो मैंने कहा फिर कैसे दोगे? कह रहे लिख तो ले यार तू ना एकदम मतलब गुस्से बहुत करता है तू, ये कोई बात थोड़ा होती है, तू लिख। मैं कहा ठीक है गवर्नमेंट में लिख लेता हूँ कि मुझे दस रुपये आपसे लेने हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा अब तेरी कॉस्ट कितनी बनेगी? मैं कहा सौ रुपये, सौ रुपये की कॉस्ट बनेगी। मान लो इसमें मैंने बीस रुपये का प्रॉफिट जोड़ दिया जी, एक सौ बीस रुपये का सामान हो गया, एक सौ बीस रुपये का सामान हो गया। दस परसेंट मान लो GST लगा तो बारह रुपये का GST लगा, एक सौ बत्तीस रुपये का सामान हो गया। सिद्धार्थ को मैंने बेचा, सिद्धार्थ अब मुझे कितने रुपए देगा? एक सौ बत्तीस रुपये देगा जी। सिद्धार्थ ने मुझे एक सौ बत्तीस रुपये दिए। अब अगर सिद्धार्थ ने एक सौ बत्तीस रुपये मुझे दिए तो अब मैं एक सौ बीस रुपये तो जेब में डाल लूंगा क्योंकि वो मेरे हैं। बारह रुपये जब मैं गवर्नमेंट को देने के लिए गया, अब गवर्नमेंट ने मुझे कहा विवेक ओए सुनने लाग रहा के, अरे सुन ले मेरी बात है, फिर कहेगा कि भाई ये क्या हो गया, जो तू बारह रुपए दे रहा है मेरे को मत दे, याद कर, याद कर कि हमने तुझे दस रुपए देने भी हैं, याद कर हमने तुझे दस रुपए देने भी हैं, क्योंकि जो राजन ने दस रुपए दिए थे वो तेरे ही थे, तो उस दस रुपए को अब तू माइनस कर ले, तो अब तू हमें नेट दो रुपए दे दे जी। अब इतना बोल देना जी, सोच के बोल देना। अब एक सौ दस रुपए का वैसे विवेक ने सामान लिया, दिए एक सौ दस रुपए हैं, कॉस्ट कितनी बनी सौ रुपए। तो इसलिए मैं कहता हूं कि मैं पैंतालीस हजार रुपए का एसी लेकर आता हूं तो मुझे चालीस का पड़ता है, क्योंकि पांच हजार रुपए का अगर GST है उसका मैं आईटीसी क्लेम कर लेता हूं, और जब आगे बच्चों से फीस चार्ज करूंगा उस फीस में जो GST होगा, जब वो GST गवर्नमेंट को देने जाऊंगा तो वो एसी वाला आईटीसी यूज कर लूंगा मैं, ठीक है ना, क्योंकि एसी मेरे बिजनेस के एसेट है। तो प्रैक्टिकल लाइफ में ये काम होता है। चलो अब आगे चलते हैं। अब सिद्धार्थ कहता है, सिद्धार्थ कहता है यार मैंने विवेक को एक सौ बत्तीस रुपए दिए हैं भाई। तो सिद्धार्थ ने बोला पापा को, पापा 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 मेरी कोस्ट बनेगी पापा एक सौ बत्तीस रुपए। तो पापा ने कहा ओए ओए नालायक, एक सौ बत्तीस रुपए कोस्ट नहीं बनेगी, तेरी कोस्ट बनेगी एक सौ बीस रुपए। उसने कहा पापा क्यों, बट दिए तो वन थर्टी टू हमने। तो पापा ने कहा नालायक एक बात बता, जो तूने बारह रुपए GST के विवेक को दिए, विवेक ने वो गवर्नमेंट को दे तो दिए, और गवर्नमेंट का कॉल अभी तेरे पास आया था कि तेरे बारह रुपए आ चुके हैं, तो तू अपनी बुक्स में लिख ले कि गवर्नमेंट तुझे बारह रुपए वापस करेगी और कॉस्ट तेरी एक सौ बीस बनेगी। अच्छा तो पापा फिर आगे प्रॉफिट भी तो जोड़ेंगे जब मन्नू को बेचना होगा। पापा ने कहा प्रॉफिट तो जोड़ेगा ही, इसमें बीस रुपए का प्रॉफिट जोड़ ले। एक सौ चालीस रुपए का सामान हो गया, एक सौ चालीस रुपए का सामान हो गया, दस परसेंट GST, चौदह रुपए का GST लगा, एक सौ चौवन रुपए का सामान हो गया। अब मन्नू ने कहा सिद्धार्थ सिद्धार्थ ये सामान कितने का है? तो सिद्धार्थ ने बोला भाई साहब एक सौ चौवन रुपए का सामान है। तो मन्नू ने कहा ठीक है जी। अब एक सौ चौवन रुपए इसने दिए सिद्धार्थ को, एक सौ चौवन रुपए दिए, सिद्धार्थ ने एक सौ चालीस रुपए जेब में डाल लिए, चौदह रुपए गवर्नमेंट को देने जा रहा है। जब सिद्धार्थ चौदह रुपए गवर्नमेंट को देने जाएगा तो गवर्नमेंट बोलेगी याद कर तूने हमसे बारह रुपए लेने भी हैं जो तूने विवेक को दिए थे, विवेक ने हमें दे दिए थे, तो मतलब उसमें से बारह रुपए हटा देगा जी, ठीक है जी, ये आपके नेट दो रुपए आपको गवर्नमेंट को देने पड़ेंगे। तो अब मन्नू के हाथ में ध्यान सुना, मन्नू ने कितने पे किए? एक सौ चौवन रुपए। तो मन्नू भी वेट कर रहे हैं, मन्नू कह रहा पापा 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 मेरी कॉस्ट भी 140 पड़ेगी ना, क्योंकि चौदह रुपए का GST है, वो सिद्धार्थ ने पे कर दिया, पापा मुझे आईटीसी मिलेगा ना, मैं भी तो फिर लोगों को ये बोल सकूंगा ना कि मैं एक सौ चालीस रुपए का सामान बोला। पापा कहते नहीं बेटे, तू GST में अंडर रजिस्टर्ड है, तू कंज्यूमर है, तेरी जेब पर ही सारा बर्डन आएगा, तुझे ये सामान 154 का ही पड़ेगा। अच्छा ओके, ये है आईटीसी की सुपर फास्ट, सुपर से भी ऊपर फास्ट रिवीजन।